Hello everyone, मेरी आवाज़ आ रही है क्या? सो गुड इवनिंग सभी को, नमस्कार सभी को, वंस अगेन आप सभी का स्वागत है।
आप दुबले पतले कमजोर हैं, आपकी सेहत नहीं बनती।
एक minute,
भूख कम।
right. So guys once again आप सभी का स्वागत है। हमारे साथ में डीजे वर्षा, ड्रीम एसएससी, काफ़ी सारे बच्चे जुड़ चुके हैं। देखो यार, अभी आने वाले दिनों में आपके कौन कौन से पेपर है वो आप समझ लेना। आपका आने वाले दिनों में ssc gd का पेपर है। कुछ बहुत सारे लोगों ने यूपीएसआई का पेपर भर रखा है, तो अगर यूपीएसआई का पेपर भर रखा है तो यूपीएसआई का पेपर भी है आपका, है ना। और आपका जो मेन पेपर है, जो सबसे बड़ा पेपर है, वो एक तो है आपका ग्रुप डी का। तो ग्रुप डी को लेके अभी कोई भी डेट नहीं आई है। कुछ समय पहले कुछ बच्चों ने एक वो भी लगाया था, आरटीआई लगाया था, उसमें भी कहा गया कि अभी कोई डेट फाइनलाइज नहीं हुई है। और इसी तरीके से rrb ntpc CBT two का भी पेपर है, तो cbt टू की भी डेट कोई फाइनलाइज नहीं हुई है। तो ये आप मान के चलिए कि ये डेट अभी फाइनलाइज नहीं हुई है, तो डेफिनेटली है कि अभी इस साल नवंबर चल रहा है, दिसंबर तक हो सकता है ग्रुप डी स्टार्ट हो, लेकिन cbt टू अभी स्टार्ट नहीं होना है। तो आप फोकस किस पे रखिए, ssc gd पे फोकस रखिए, एसआई पे फोकस रखिए, ग्रुप डी पे फोकस रखिए, इन एग्जाम्स पे थोड़ा फोकस करके चलिए। और इसीलिए मैं आपके सामने ग्रुप डी को लेकर और बाकी एग्जाम्स को लेकर थोड़ा साइंस का भी पोर्शन बढ़ाने की कोशिश करूंगा। अभी आज हम दो ही चीजों के बारे में पढ़ेंगे। एक तो mts का जो पेपर अभी हाल ही में हुआ है दो हज़ार इक्कीस में, और उसके क्वेश्चंस हैं, सीएचएसएल के क्वेश्चंस हैं आपके सामने दो हज़ार इक्कीस का, और साथ साथ में थोड़ा सा पोर्शन जो यूपीएसआई की कल के एग्जाम में पूछे गए उनके पोर्शन को भी हम साथ में देखते चलेंगे। तो सभी लोगों को नमस्कार, सभी लोगों को गुड इवनिंग। सभी लोग आ चुके हैं भाई, सभी को गुड इवनिंग। प्रियंका है, आशीष है, ऋषभ है, संबित पात्रा है, डीजे है। प्रियंका काफी दिन के एसएससी फेज नाइन भी है, यस एसएससी फेज नाइन भी है, बिल्कुल सही कहा लड़की ने, एसएससी फेज नाइन भी है। तो देखो एसएससी के एग्जाम्स ज्यादा है, तो अगर एसएससी के एग्जाम ज्यादा है तो हमें ये पढ़ना बहुत जरूरी है, mts और सीएचएसएल दो हज़ार इक्कीस का और जीडी के जो क्वेश्चंस हैं दो हज़ार उन्नीस के, वो पढ़ने जरूरी है। तो इसीलिए मैं अभी लगातार कंटिन्यूअसली आपको mts और सीएचएस के क्वेश्चंस करवा रहा हूँ, है ना, क्योंकि ये जरूरी भी है। और आप देखोगे मोस्टली क्वेश्चंस ऐसे हैं जो रिपीटेड हैं, पूछे गए हैं, वही वही क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं, तो उनको भी हम देखते चलेंगे। हम ये भी देखेंगे कितने क्वेश्चंस पेपर में आसान थे, कितने क्वेश्चन डिफिकल्ट थे और कितने क्वेश्चन मॉडरेट थे। तो एक अंदाजा लगे कि इस पेपर में कितना आप लेवल करके चल सकते हैं, कितने क्वेश्चन सही करके चल सकते हैं। इन सभी चीजों को हम देखते हुए चलेंगे। कविता, चलो भाई सभी लोग आ गए। संबित पात्रा जी <laughs> और आज ना एक क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव और एक क्वेश्चन सब्जेक्टिव रखेंगे ताकि आपको बोरियत ना हो, क्योंकि कभी कभी सारे सब्जेक्टिव हो जाते, क्वेश्चन नहीं आते। तो हम यूपीएसआई की क्वेश्चन भी साथ में लेके चलेंगे और जो जो साथ साथ में NTPC सॉरी mts की क्वेश्चन है वो भी लेके चलेंगे। तो दोनों ही क्वेश्चन साथ में लेके चलेंगे। एक क्वेश्चन सब्जेक्टिव करा देंगे, मीन टू से एक क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव करा देंगे mts का, फिर एक क्वेश्चन यूपीएसआई का, ऐसे करके चलेंगे, ठीक है। चलो तो क्वेश्चन करते हैं। सबसे पहले शुरुआत, अनअकैडमी प्लस के क्या फायदे हैं? आपको लाइव क्लासेस मिलती हैं, स्ट्रक्चर्ड कोर्स होता है, अनलिमिटेड एक्सेस रहता है और आपको वीकली टेस्ट मिलेंगे जिसमें आप अपनी परफॉर्मेंस को चेक करते रहेंगे, ठीक है भाई। चलो स्टार्ट करें क्वेश्चन नंबर वन। गंगा, सोन जैसी नदियां प्राचीन भारत में किस महाजनपद से होकर बहती थी? आपको पहले पहले क्या दिया ऑब्जेक्टिव? गंगा दिया, फिर क्या दिया? सोन दिया। अब सोन कहाँ चले जाओगे? इधर बिहार की तरफ चले जाओगे, है ना, थोड़ा सा बिहार की तरफ चले जाओगे। अब आप बताइए कि इनमें से कौन सा जनपद ऐसा था जो थोड़ा उस तरफ था? आंसर दीजिए। यस, क्या आंसर बनेगा भाई? सोन, गंगा और सोन। सोन गंगा की सहायक नदी है, सबको पता है। जैसी नदियां प्राचीन भारत में किस महाजनपद से होकर बहती थी? कमेंट करो फटाफट। मगध, बिल्कुल सही। Saumitra, Sambit, D J, Mohan, Monty, Rishabh, Varsha, Priyanka, Viraj, everyone saying the right answer, Magadh is the right answer. अब मगध की राजधानी क्या थी भाई? फटाफट बताएंगे। मगध की राजधानी, वैसे तो राजधानी पहले कुछ और थी, बाद में इसे बदला गया, लेकिन फिर भी आपसे एक क्वेश्चन बन सकता है और ये लगातार पूछे भी जा रहे हैं। मगध की राजधानी कौन सी थी? फटाफट कमेंट करिए। सबसे पहला कमेंट आशीष, राजगृह, बहुत बढ़िया, Rajgriha is the right answer. पहले क्या थी इसकी राजधानी? राजगृह, बाद में इसे बदल के पाटलिपुत्र कर दिया गया, राजगृह और फिर उसे पाटलिपुत्र। पाटलिपुत्र मतलब वर्तमान का पटना। चलो आगे चले। ये देखो, दिख रहा है आपको, ये है मगध, ये पूरा जो क्षेत्र आपको दिख रहा है ये है मगध। और इसी मगध में ये देखो नदी दिख रही है सोन, और ये कौन सी नदी है? गंगा। तो गंगा और सोन जो नदियां हैं ये उस टाइम पे मगध राज्य में बहती थी, ठीक है भाई। चलो एक क्वेश्चन हम ले लेते हैं यूपीएसआई का। क्वेश्चन पूछा गया कि जीएसटी किस अनुच्छेद के तहत लागू किया गया है? किस अनुच्छेद के तहत लागू किया गया है? ये पंद्रह नवंबर दो हज़ार इक्कीस में पूछा गया है यूपीएसआई का। चलो भाई, है ना, दोनों चीजें बैलेंस करके चलेंगे। तो आर्टिकल एक जुलाई दो हज़ार सत्रह को इसे लागू किया गया था। तो क्या क्या चीजें हमें इससे पता चलती हैं जब भी हम बात जीएसटी की करते हैं, तो जीएसटी से बात चल, पता चलती है कि ये एक जुलाई दो हज़ार सत्रह को लागू किया गया। एक सौ एक संविधान संशोधन के तहत इसे संविधान में ऐड किया गया। एक सौ एक संविधान संशोधन, ये भी तुमको पता है। फिर आगे चलो, एक जुलाई दो हज़ार सत्रह एक सौ एक बार संविधान संशोधन। आर्टिकल दो सौ उन्यासी ए, आर्टिकल is दो सौ उन्यासी ए, बोलो सही बात है कि नहीं है? आर्टिकल दो सौ उन्यासी ए, जीएसटी परिषद की अध्यक्षता कौन करता है? ये क्वेश्चन बन सकता है कि जीएसटी परिषद का अध्यक्ष कौन होता है, तो याद रखेंगे जीएसटी परिषद का अध्यक्ष यूनियन का वित्त मंत्री होता है, यूनियन का वित्त मंत्री होता है। और ये एक इनडायरेक्ट टैक्स है। ये क्या है? ये एक इनडायरेक्ट टैक्स है, डायरेक्ट टैक्स नहीं है, इनडायरेक्ट टैक्स है। उसका फुल फॉर्म क्या है? Goods and services tax. किस देश ने सबसे पहले जीएसटी को लागू किया था? किस देश ने सबसे पहले जीएसटी को लागू किया था? <laughs> बताइए देश कौन सा है? विजय केलकर समिति, बहुत बढ़िया, एक नंबर, विजय केलकर समिति। देश कौन सा है? फ्रांस, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो अब मुझे लगता है कि अब जब भी जीएसटी से क्वेश्चन आएगा तुम लोग कर ले जाओगे, आपको कोई समस्या नहीं होगी, ठीक है। आगे चलो, क्वेश्चन नंबर दो, Which of the following is a dance form of state of Uttarakhand? Uttarakhand का इनमें से कौन सा डांस फॉर्म है? फटाफट आंसर दीजिए, इनमें से कौन सा डांस फॉर्म उत्तराखंड का है? डीजे कह रहे हैं कि सर आज मेरे एक लंगोटिया यार का तिलक है, बड़ा दुख हो रहा होगा, लंगोटिया यार है, शादी हो रही है। <laughs> अभी हम एसएससी की तैयारी कर रहे हैं। <laughs> वो एक कोई कुमार विश्वास की एक पोया मैंने कि जब मैं ट्वेल्थ में था तो वो टेंथ में थी, है ना। फिर मैं ग्रेजुएशन में आया तो उसने इंटर पार कर लिया, फिर ग्रेजुएशन के बाद मैं एस एस सी की तैयारी कर रहा था, उसने भी ग्रेजुएशन कर लिया। फिर उसने एम एस सी कर ली और मैं जो है वो एस एस सी की तैयारी कर रहा था। तो उसने एम फिल कर ली और जो है वो अब मैं एस एस सी की तैयारी कर रहा था। फिर उसकी <laughs> शादी हो गई और मैं एस एस सी की तैयारी कर रहा था। फिर उसकी जो है वो ऐसे करके, चल भाई आगे चलें, क्या आंसर होगा? देखो रॉब कहाँ का है? जम्मू कश्मीर का है, है ना। कुट्टियाम केरल का है, केरल का है। थुक्रू थुक्रूथू ये किसका है? ये तमिलनाडु का है। और छोलिया जो है वो उत्तराखंड का है, छोलिया जो है उत्तराखंड का है। उत्तराखंड में क्या क्या याद करना है? दर्रे आपको याद रखने हैं, माना दर्रा, नीति दर्रा, मुलंग दर्रा, ये सभी दर्रे आपको याद रखने हैं। Flower of valley national park आपको याद रखना है, जिम कार्बेट पार्क पार्क आपको याद रखना है, ठीक है। जो इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क हैं वो भी आपको पूछे जा सकते हैं, आपसे बन सकते हैं, ठीक है। अब यहां पर अगर हम बात करें छोलिया की, तो ये किस इस तरीके से तलवार और ढाल लेकर किया जाने वाला डांस है, उत्तराखंड का बहुत ही फेमस डांस है, याद रखेंगे। और इसे वॉर डांस कहा जाता है। क्या कहा जाता है? वॉर डांस कहा जाता है, ठीक है भाई। अब एक क्वेश्चन हम यू पी एस आई का ले लेते हैं, और क्वेश्चन ये है, तत्वबोधिनी तत्वबोधिनी सभा की स्थापना सभा की स्थापना किसने की? तत्वबोधिनी सभा की स्थापना किसने की? यू पी एस आई दो हज़ार इक्कीस पंद्रह नवंबर। आंसर दो। आंसर आने लगा, बहुत बढ़िया, एकदम तुम लोग तगड़े हो। The right answer will be Devendra Nath Tagore ने की थी। कब की थी? देवेंद्र नाथ टैगोर ने छह अक्टूबर अठारह सौ उनतालीस में की। छह अक्टूबर अठारह सौ उनतालीस में की थी। इसी तरीके से आपसे पूछा जाए ब्रह्म समाज की स्थापना, राजा राममोहन राय, आर्य समाज की स्थापना, बताइए भाई। आर्य समाज की स्थापना, वेदों की ओर लौटो का नारा दिया, बताओ भाई। आर्य समाज की स्थापना अठारह सौ पचहत्तर में हुई थी और वेदों की ओर और लौटो का नारा भी दिया था। इसी तरीके से एक क्वेश्चन और पूछा गया है कि सेबी की स्थापना कब हुई है? तो सेबी की स्थापना अठारह सौ उन्नीस सौ अट्ठासी में हुई है।
ठीक है, दयाराम सरस्वती, दयानंद सरस्वती, सॉरी दयाराम बता रहा हूं मैं, दयानंद सरस्वती। आगे चलें भाई। Which of the following festival is celebrated as the as the kite flying festival across the India? Bharat में इनमें से कौन सा त्योहार है जो पतंग उड़ाने वाला त्योहार है? इसे अलग अलग राज्यों में अलग अलग कहते हैं। सबसे बढ़िया तरीके से पतंग अगर कहीं उड़ाई जाती है तो त्योहार याद रखनी है, राज्य आपको बताना, पकड़ना जरा मैं डाल रहा हूं। उत्तरायण ये है, ये त्योहार है, किस राज्य में मनाया जाता है? उत्तरायण। बहुत बढ़िया, कविता ने देखो पकड़ लिया तुरंत कि सर जी ये तो गुजरात में मनाया जाता है। तो सबसे भारत में सबसे बड़ा पतंग फेस्टिवल गुजरात में मनाया जाता है उत्तरायण के समय, और उत्तरायण को ही नॉर्थ इंडिया में मकर संक्रांति भी कही जाती है। इसे अलग अलग जगह पर अलग अलग नाम से पुकारा जाता है। जैसे महाराष्ट्र में से गुड़ी पड़वा कहा जाता है, ये गुजरात में है। इसी तरीके से महाराष्ट्र में से गुड़ी पड़वा कहा जाता है, कहां पर है? महाराष्ट्र। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो अलग अलग राज्यों में इसको अलग अलग नाम से पुकारा जाता है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? मकर संक्रांति। होली भी पता है, दुर्गा पूजा पता है, जन्माष्टमी पता है। होली में मैंने अभी कल की देर क्वेश्चन बताया था, आप देखेंगे अब कितना याद है आपको। आगे चलते हैं, ठीक है। दुर्गा पूजा कहाँ का फेमस है? वेस्ट बंगाल के लिए बहुत फेमस है दुर्गा पूजा। क्वेश्चन नंबर एक क्वेश्चन यू पी एस आई का भी ले लेते हैं, है ना, बीच बीच में एक एक क्वेश्चन यू पी एस आई के ले लेंगे तो आपको थोड़ा सा एंटरटेनमेंट बना रहेगा। कह रहा है कि सत्रह सौ बारह में सत्रह सौ बारह में भारत पर आक्रमण किसने किया? फटाफट आंसर दीजिए। सत्रह सौ बारह में भारत पर आक्रमण किसने किया? बता, बताने की जरूरत है क्या? जिस पे आक्रमण किया था वो सिंध पे आक्रमण किया था। उसमें सिंध का राजा का नाम क्या था? दाहिर। क्या नाम था? Dahir. Mohammad bin Qasim. Right answer will be Mohammad bin Qasim. ठीक है, this is the right answer.
एक क्वेश्चन और है, ओपेक की स्थापना कब हुई? एक क्वेश्चन और ले लेते हैं। कह रहा है कि ओपेक की स्थापना, ओपेक की स्थापना कब हुई? आप सबको पता है कि ओपेक का मतलब क्या है, oil producing and exporting country, oil producing and exporting countries, sorry organisation of petroleum exporting country, organisation of organisation of है ना पेट्रोलियम एक्सपोर्टिंग कंट्री, हाँ ये इसका फुल फॉर्म है ओपेक। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो गाइज इसकी स्थापना के बारे में थोड़ा बता देते हैं कि इसकी स्थापना उन्नीस सौ साठ में हुई थी इराक के बगदाद में, इराक के बगदाद में। वर्तमान में इसकी जो सदस्य देश हैं उनकी संख्या तेरह है। इसका जो हेडक्वार्टर है वो आपको बताना है, where is the headquarter of OPEC. बहुत बार मैंने बताया है ये क्वेश्चन और ntpc में बहुत बार पूछा गया है ये। Organisation of petroleum exporting country, बिल्कुल सही है। तो इसका हेडक्वार्टर वियना में है, ऑस्ट्रेलिया में। कहां पर है? वियना, ऑस्ट्रिया में, ठीक है। और शुरुआत में इसका अगर आपसे ये पूछा जाए कि ओल्ड हेडक्वार्टर कहां पे था, तो इसका ओल्ड हेडक्वार्टर जिनेवा में था, बाद में इसका ट्रांसफर हुआ है, ये भी याद रखना, ये हो सकता है कि आपसे पूछ लिया जाए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चार, which of the following is a body of uh, book of not body, which of the following is a book of Lewis Carroll? निम्नलिखित में से कौन सा लुई कैरोल के द्वारा लिखी गई एक पुस्तक है, एक किताब है? Alice adventure in Wonderland, Jungle Book, the man who would be king, Rikki Tikki Tavi. बताइए भाई, यार मुझे एक किताब तो बाहर निकाल देनी है, ये वाली। मुझे पता है कि ये जो किताब है वो रुडयार्ड किपलिंग की है। बचपन में ही जो है वो आता था ना मोगली, जंगल जंगल पता चला है। <laughs> तो रुडयार्ड किपलिंग जो है ये तो ऐसे निकल गया, अब लुइस कैरोल की इसमें से कौन सी किताब है? तो भाई तुम्हें इंटरेस्टिंग चीज ये है कि ये किताब भी रुडयार्ड किपलिंग की है और ये किताब भी रुडयार्ड किपलिंग की है। केवल ये वाली जो किताब है Alice in Wonderland, Alice Adventure in Wonderland, ये इस पे मूवी भी बनी है, ये किताब लुइस कैरोल की है। बाकी सारी किताबें रुडयार्ड किपलिंग की है। आप किताबें भी देख सकते हैं। ये है Alice Adventure in Wonderland, Lewis Carroll की तरह की लिखी गई किताब है। और इंटरेस्टिंग चीज ये है कि इस पे मूवी भी बन चुकी है। The Man Who Would Be the King and the Other Story, ये किताब रुडयार्ड किपलिंग के द्वारा लिखी गई है। और रिक्की टिकी टावी, ये किताब भी रुडयार्ड किपलिंग के द्वारा लिखी गई है। ये ये जंगल वर्ल्ड जो मुगली वाली किताब है उसी का थोड़ा सा बेटर वर्जन है, उसी सी एक सीरीज है ना। चलो आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर पांच, which of the following statement about the city of Ahmedabad is not true? बहुत बढ़िया। देखो एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि अहमदाबाद शहर, इसका पुराना नाम क्या था? इसका जो है वो पुराना नाम क्या? दूसरा क्वेश्चन पूछा जा जाता जाता है कि अहमदाबाद किस नदी के किनारे है, किस नदी के किनारे बसा है। क्या क्वेश्चन पूछा गया है? Not true about the Ahmedabad. Ahmedabad कपास उत्पादक क्षेत्रों के बहुत करीब स्थित है। ये देखो मुझे बात सही लग रही है। आप सबको पता है कि अहमदाबाद की अगर हम बात करें तो ये गुजरात से बिलोंग कर रहा है और गुजरात में काली मिट्टी होती है। और आपको ये भी पता है कि काली मिट्टी की जो सबसे बड़ी फसल है जहां पर उगाई जाती है वो कपास ही है। तो कपास, काली मिट्टी, ये तो सही लग रहा है मुझे। अहमदाबाद की पहली मिल की स्थापना अठारह सौ पंचानवे में हुई थी। अहमदाबाद को अक्सर भारत का मैनचेस्टर कहते हैं, ये बात भी सही है। अहमदाबाद साबरमती तट के स्थित है, ये बात भी सही है, ये बात भी सही है और ये बात भी सही है। लेकिन ये मुझे गलत लग रहा है क्योंकि अठारह सौ पंचानवे नहीं है बल्कि अठारह सौ इकसठ है। यही चीज गलत है यहाँ पर। इसकी स्थापना अठारह सौ इकसठ में की गई थी। तो अहमदाबाद में स्थापित की गई पहली कपास मिल की स्थापना अठारह सौ इकसठ में की थी, जो कि बाद में मुंबई की कपड़ा मिल के प्रतिस्पर्धी केंद्रों के रूप में उभरी। और अगर पूछा जाए कि भारत की पहली मिल कब स्थापित की गई थी तो the Bombay spinning मिल अठारह सौ चौवन में स्थापित की गई थी। किसने की थी? कुंवर साजी नाना भाई डाबर के द्वारा मुंबई में खोली जो है खोली गई थी। तो इस तरीके से आपको पता होना चाहिए। और देखो कपास की अगर हम बात करें तो कपास का रॉ मटेरियल कहाँ मिलेगा? या तो मुंबई मिलेगा या गुजरात में मिलेगा। तो मिल कहाँ खोली जाएगी? या तो मुंबई में खोली जाएगी, गुजरात में खोली जाएगी। तो ये देखो मुंबई में खोली गई है, ये गुजरात में खोली गई है, समझ गए। अठारह सौ चौवन सबसे पहली मिल और अठारह सौ इकसठ दूसरी मिल। इनके में भी नहीं जाएंगे हम, ठीक है। क्वेश्चन नंबर जो है कौन सा था ये? पांच। क्वेश्चन नंबर छह, name which what is the name of instrument used for the measuring the speed and rate of flow of fluid that is flowing in the pipe. एक साथ कराते चलेंगे, कुछ क्वेश्चन ऐसे करा देते हैं फिर एक एक करके करा देंगे, टेंशन ना लो। यूपीएसआई भी कराएंगे।
सिक्स का आंसर डी आ रहा है, क्या डी सही आंसर है सिक्स का? वेंचुरी मीटर बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। अगर हम बात करें ओडोमीटर का, तो भाई ये क्या करता है? डिस्टेंस मेजर करता है। स्पीडोमीटर से स्पीड चेक होती है, मैगमीटर से स्पीड ऑफ साउंड चेक होती है, speed of speed of sound. और क्रायोमीटर से, क्रायोमीटर बताइए क्या होता है? क्रायोमीटर ये कुछ नया आया है, एक बार गुना गाइस, क्राइम मापते हैं। अच्छा, अहमदनगर, अहमदनगर है उसका पुराना नाम, ठीक है, वर्षा। चलो आगे चले। क्वेश्चन नंबर, ये कैसा होता है वेंचुरीमीटर? ये कुछ इस तरीके का होती है, इस तरीके की डिवाइस होती है कुछ हल्की सी ऐसे करके ऐसी रहती है, इसको ही वेंचुरीमीटर। एग्जैक्टली तो मैं नहीं बना पा रहा हूँ, लेकिन कुछ ऐसा ही होता है। कूर्ग कडेव समुदाय का फसल पर्व कौन सा है? ये कल मैंने बताया था, क्यों कडेव, कूर्ग कडेव मैंने आपको बताया था कि एक, एक तरीके का त्योहार होता है जिसमें ये गन मतलब अस्त्र शस्त्र की पूजा करते हैं, अस्त्र शस्त्र की पूजा करते हैं। बताया था नहीं बताया था? कहां पर है? गोवा, महाराष्ट्र, इन क्षेत्रों में है, इन तरीके ये पाए जाते हैं। क्रायोजेनिक्स अलग चीज है, the temperature, low temperature पर जो चीजें मेजर करते हैं that is cryogenics.
क्या आंसर बन रहा है भाई? तो इसका आंसर जो है वो Puttari the right answer, Puttari the right answer. Bhagoria कुछ छत्तीसगढ़ के क्षेत्र में साथ मनाया जाता है। So Puttari the right answer. ये है वो त्योहार, एक तरीके का फसल फेस्टिवल है, हार्वेस्ट फेस्टिवल है पुट्टारी। और ये मैंने कल आपको बताया था कि जो है कोडाबा जो कम्युनिटी है उसका एक्सटेंड कर दिया गया है, तो ये वही चीज है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर आठ, which of the following statement about the forest is incorrect? ये क्वेश्चन थोड़ा डिफिकल्ट है बट फिर भी बताने की कोशिश करिए। क्रायोजेनिक्स तो लो टेम्परेचर ऑफ फ्यूल से रिलेटेड है। हाँ भैया देखो भाई मैं समझा देता हूं कि आप देखो, एक होता है क्रायोजेनिक्स। क्रायोजेनिक्स क्या होता है? स्टडी ऑफ लो टेम्परेचर या study of operating the things in low temperature, उसे कहते हैं क्रायोजेनिक्स। जैसे आपने सुना होगा कि क्रायोजेनिक इंजन होता है, यूज करते हैं ना हम लोग, मुझे थोड़ा इसमें कंफ्यूजन था, मैं रॉकेट में यूज करते हैं, फ्यूल यूज करते हैं, तो क्रायोजेनिक इंजन होता है। तो क्रायो क्रायो का मतलब ही लो टेम्परेचर होता है, वो क्रायोमीटर भी लो टेम्परेचर को ही मापने का कार्य करता है। The temp in a forest shrub from the lowest form of vegetation, ये गलत, ये गलत है, बाकी सब सही है। In a forest trees form the uppermost layer of vegetation, सही है। The forest protect the soil from erosion, बिल्कुल सही है। The forest influence the climate, water cycle and air quality, ये भी सही है। अब देखो सबसे ऊपर वाला जो लेयर है इसमें तो बड़े बड़े क्या आ जाते हैं, पेड़ वगैरह आ जाते हैं, और सबसे जो जो श्रब वाली लेयर है ना दूसरे नंबर की है ना कि लोवेस्ट है। तो जो श्रब, श्रब का मतलब क्या होता है, झाड़ फूड़, थोड़ी थोड़ी झाड़ियां जो होती हैं उन्हें हम कहते हैं श्रब। लेकिन इसके नीचे जो है वो घास फूस आ जाती है, तो वो फॉरेस्ट जो फ्लोर है वो सबसे नीचे वाला होता है। ठीक है भाई, अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस व्यक्ति को दो हज़ार बीस में मरणोपरांत पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था? मरणोपरांत पद्म विभूषण दो हज़ार बीस। अब एक क्वेश्चन समझना कि यहाँ पे मरणोपरांत जिस व्यक्ति को सम्मानित किया गया था वो भारत के पहले वित्त मंत्री रहे हैं और उन्हीं के नाम पर दिल्ली के स्टेडियम फिरोज शाह कोटला का नाम बदलकर उनके नाम पे कर दिया गया है। अब तो बता दो, इतना आसान क्वेश्चन है। तो I think this is easy one, क्योंकि ये इतना अगर आप तैयारी कर रहे हो तो इतना आपको आता है, इतनी आपको चीजें समझ में आती है कि ये क्वेश्चन ऐसे बनेगा। And the right answer will be Arun Jaitley, this is the right answer. तो अरुण जेटली को दिया गया था। अब और किन किन लोगों को दिया गया था? जॉर्ज फर्नांडिस साहब को दिया गया पोस्टमस, मतलब मरणोपरांत दिया गया है। अरुण जेटली जी को दिया गया है। अनिरुद्ध जगन्नाथ जीएस सीजीएस को, को दिया गया है, मॉरिशस के हैं ये। अभी ये नया लेटेस्ट वाला है। मैरी कॉम को दिया गया स्पोर्ट्स में, चुन्नूलाल मिश्रा को आर्ट्स में दिया गया है, सुषमा स्वराज को पोस्टमस दिया गया पब्लिक अफेयर में, और बिस्से और आ, ये बड़ा सा नाम है तो इनको जो है वो स्पिरिचुअल में दिया गया, कर्नाटक से बिलोंग करते हैं। Cricketer Zaheer Khan was awarded this award in twenty twenty. दो हज़ार बीस में जहीर खान को ये पुरस्कार दिया गया था। तो जहीर खान साहब को वही पुरस्कार दिया गया था जो पुरस्कार कंगना रनावत को दिया गया है दो हज़ार इक्कीस में। बताओ कौन सा पुरस्कार दिया गया है? एसएससी उत्कर्ष, जय भीम गुरुजी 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 जय भीम भाई। इतने सारे लिखने की क्या जरूरत थी उत्कर्ष भाई, एक बार लिख दो मैं पढ़ लेंगे। घोड़ा राम कह रहे हैं तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा। यार ये नाम तुम क्यों लिखा है ऐसा? तुमने जरूर नाम तुम्हारा यही है घोड़ा राम। पद्मश्री, पद्म विभूषण नहीं दिया गया है, पद्मश्री दिया दिया है। Padmashri is the right answer. तो जहीर खान को पद्मश्री दिया गया था उस समय पर। इनमें से ऐसा कौन सा उपकरण है जो विद्युत सर्किट में दो बिंदुओं के बीच विद्युत विभवांतर को मापने के लिए उपयोग किया जाता है? पोटेंशियल डिफरेंस मापने के लिए यूज करते हैं। लाइट कितना तेज जलेगी ये पता चलेगा कि क्या ज्यादा आ रहा है, वोल्टेज कितना आ रहा है, एंड वोल्टेज ही क्या कहते हैं, पोटेंशियल डिफरेंस कहते हैं। एमीटर करंट मापने के लिए उपयोग करते हैं, करंट मापने के लिए उपयोग करते हैं। बोलोमीटर टेम्परेचर मापने के लिए उपयोग करते हैं, खासकर हाई टेम्परेचर। गैल्वेनोमीटर ये sharpness of the current, voltage कहते हैं इसे हम, sharpness of current, volt current कहते हैं बल्कि। और वोल्ट मीटर से हम क्या मापते हैं, वोल्टेज मापते हैं। This is the right answer. तीसरा आंसर सही होगा। तो वोल्ट मीटर का उपयोग हम इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस मापने के लिए करते हैं। क्वेश्चन नंबर, चलो कुछ क्वेश्चन लिख देते हैं तब तक, है ना। ntpc कोई क्वेश्चन ले लेते हैं। कह रहा है कि छुआछूत, छुआछूत का अंत किस अनुच्छेद में किया गया है? यार मुझे एक चीज बताओ कि आपको लगता नहीं कि जो चीजें मैंने पढ़ाई हैं वैसे क्वेश्चन आ रहे हैं, हैं? पेपर कोई भी हो क्वेश्चन नहीं बदल रहे हैं। कभी ntpc क्वेश्चन आता है तब भी वैसे ही प्रश्न होते हैं, एस आई के क्वेश्चन आता है तब भी वैसे ही प्रश्न होते हैं, जीडी का प्रश्न बनता है तब भी प्रश्न वही है, बदल नहीं रहे हैं। आर्टिकल कौन सा है भाई? आर्टिकल सत्रह है। बता बताने की जरूरत है कि नहीं? नहीं है, बिल्कुल नहीं है। तो छुआछूत का अंत या फिर अस्पृश्यता का जो अंत है वो आर्टिकल सत्रह में ही है। इसी तरीके से आर्टिकल चौदह पूछा गया है, तो विधि के समक्ष समानता, याद रखना ये क्वेश्चन भी बन रहा है, विधि के समक्ष समक्ष समानता, आर्टिकल चौदह है ना। क्वेश्चन नंबर एक और ले लेते हैं। कह रहा है कि पूरे देश में पूरे देश में भ्रमण की आजादी किस अनुच्छेद में है? ये भी बताया है मैंने। पूरे देश में भ्रमण करने की आजादी किस अनुच्छेद में दे रखी है, कौन सा अनुच्छेद है? तो ये अनुच्छेद जो है वो उन्नीस से स्टार्ट होता है, उन्नीस ए, उन्नीस बी, उन्नीस सी, उन्नीस डी, उन्नीस ई, ऐसे करके चलता है। तो यह है बोलने की आजादी, बोलने की आजादी। दूसरा सभा करने की आजादी, सभा करने की आजादी। तीसरा है संघ बनाने की आजादी। कोई भी आप क्या कर सकते हैं, संघ बना सकते हैं, यूनियन बना बना सकते हैं, कोई आपको रोक नहीं सकता है, ये आपकी आजादी है। और डी है पूरे देश में घूमने की आजादी, तो ये है भ्रमण की आजादी, भ्रमण की आजादी। फिर ई वाला जो है ये क्या है, तो रहने की आजादी, लेकिन इसके एक्सेप्शन है, बहुत सारे राज्यों में पूरे देश में बसने या फिर रहने की आजादी। तो पूरे देश में कहीं भी बस सकते हैं, कहीं भी रह सकते हैं, ये आर्टिकल नाइनटीन ई में दे रखा है।
ठीक है, ये संघ है भाई ये, ठीक है। आगे चलते हैं। Which of the following is a Paleolithic site, मतलब पुरातात्विक, Paleolithic site of archaeological importance in India. निम्नलिखित में से कौन सा भारत में पुरातात्विक महत्व का एक पुरापाषाण स्थल है? हुनासगी कर्नाटक में, इतना मैं आपको हिट कर देता हूं। तो ये जो पुरा ये जो स्थल है ये थोड़ा डिफिकल्ट क्वेश्चन है, कर्नाटक में है। आतंकवादी संगठन नहीं बना सकते हैं। <laughs> ये लड़का भी ना, संगठन आप बना सकते हैं, लेकिन अगर उस संगठन की एक्टिविटी अगर सही नहीं है तो सरकार उसे बैन कर सकती है। संगठन तो भगत सिंह ने भी बनाया था, याद आ रहा है कि नहीं आ रहा है? किसकी स्थापना की थी? एच आर ए की, हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन। तो फिर क्या हुआ, उन्नीस सौ पच्चीस में चौरी चौरा कांड में उन्होंने ट्रेन लूट ली। तो फिर क्या हुआ, अंग्रेजों ने उसे एक आतंकवादी संगठन घोषित कर दिया। भगत सिंह ने उसके अलावा फिर एक और एक संस्था बनाई जिसका नाम था H S R A, Hindustan Socialist Republic Association. और ये जो एच एस आर ए थे, इसी के साथ में नौजवान सभा भी ऐड हो गया। तो आपको ये तो ये तो आपको पहले की बात है, जब अंग्रेज थे, अंग्रेज तो कानून ऐसे बनाते थे ताकि लोगों को दबाया जा सके, लेकिन हमारे संविधान सभा में जो कानून बनाया है, जो अंबेडकर का कानून है, वो ऐसे बनाया गया कि लोगों को दबाया ना जा सके। तो संघ बनाने का मतलब ये है कि आप संघ बना सकते हैं, संगठन बना सकते हैं, कहीं भी जा सकते हैं, कहीं भी रह सकते हैं, कोई भी आपको बोलने की आजादी है, कोई भाषण देने की आजादी है, लेकिन कानून नहीं टूटना चाहिए। आप कल के दिन आपको बोलने की आजादी है और आप जाके जो है चौराहे पे खड़े होके भारत के खिलाफ नारे लगा रहे हैं, तो फिर आपके ऊपर क्या होगा, देशद्रोह का मुकदमा चलेगा। आर्टिकल एक सौ चौबीस ए, आर्टिकल एक सौ चौबीस मतलब सॉरी वो सी आर I P C में आ जाएगा, सॉरी not article में। तो कहने का मतलब क्या है, कहने का मतलब ये है कि आपको आजादी है, लेकिन उस आजादी का मतलब ये भी नहीं है कि आप कुछ भी करें, समझ गए? हाँ, उन्नीस सौ चौबीस में हुआ था एस एस सी उत्कर्ष, और कोई भी होता तो उस देखो उस समय की जो हालात थे, ऐसा नहीं कि सिर्फ पैसिफिस्ट नेताओं ने आजादी दिलाई, उतना ही सहयोग क्रांतिकारियों का है, उतना ही सहयोग जो है वो बाकी के जो नेता थे, मतलब हर किसी का सहयोग है। हर वो व्यक्ति जो असहयोग आंदोलन में अपनी जो है कपड़े पहन रहा था, देसी कपड़े पहन रहा था, उसका भी ये सहयोग उतना ही है। बस ये कि किसी एक नेता ने, किसी कुछ लोगों ने उनको दिशा दी, आगे चलो। तो Huna Shagi is the right answer. Ancient Indian manuscripts were usually written on the palm leaves or the bark of this tree which grows in Himalaya. बताइए आंसर क्या होगा? The ancient Indian manuscript were usually written on the palm leaves or the bark of this tree which grows in Himalaya. पत्तियां थोड़ी इस तरीके की होती थी, थोड़ी मोटी भी हैं, साइज भी काफ़ी ज़्यादा है। हिमालय में उगने वाली इन पत्तियों का उपयोग हम मैनुस्क्रिप्ट लिखने में करते थे, पांडुलिपि लिखने में करते थे। और ये जो पेड़ इसे कहते थे बिर्च, बर्च ट्री। क्या है? Birch tree. ये है बर्च ट्री, आप देख सकते हैं। आपने कभी गेम ऑफ थ्रोन देखा हो तो गेम ऑफ थ्रोन में कुछ इस तरीके का व्हाइट कलर का पेड़ आपको दिखाई दिया होगा। बस इसी बर्च ट्री का उपयोग करते थे और पत्तियों का साइज कुछ इस तरीके का होता था, दिख रहा है आपको। और ये काफी बड़ी बड़ी पत्तियां होती थी, आप देखोगे तो ये अभी यहाँ से प्रॉपरली नहीं दिख रहा है, लेकिन अगर आप पेड़ देखोगे तो बहुत बड़ी बड़ी, इतनी बड़ी बड़ी पत्तियां होती थी और इन्हीं पर ये मैन्युस्क्रिप्ट लिखा जाता लिखा जाता था। फिर बाद में क्या आ गया? पेपर आ गया। फिर प्रश्न यहाँ से बनता है कि पेपर का आविष्कार कब हुआ? पेपर का आविष्कार कब हुआ? कमेंट करिए फटाफट। अच्छा, ऐसा ही आंदोलन की बात कर रहे थे, चलो कोई बात नहीं। तो पेपर का आविष्कार चीन में हुआ था, आप सबको पता है, और जिसके द्वारा हुआ था उसका नाम क्या था? काइलुन। ठीक है, क्या नाम था उसका? काइलुन, जिन्होंने आविष्कार किया था। तो फिर ये बन, फिर ताम्रपत्र आ गए। ताम्रपत्र तांबे की पतली पतली शीटें होती थी जिनके ऊपर चीजें लिखी जाती थी, ताम्रपत्र स्टार्ट हो गए। उसके पहले जब ये पत्ते नहीं थे उसके पहले दीवारों पर लिखे जाते थे, शिलालेख आने लगे, पत्थरों पर लिखा जाने लगा। तो अलग अलग तरीके से हमने अपने नॉलेज को, अपने विजडम को एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में पहुंचाने के तरीके खोज निकाले। क्वेश्चन नंबर चौदह, which of the following is not a public sector insurance company? Very very important, public sector insurance company. Question बनता है कि भारत की पहली पब्लिक सेक्टर इंश्योरेंस कंपनी का नाम क्या था? And that is first. Bharat की पहली पब्लिक सेक्टर इंश्योरेंस कंपनी का नाम था यू टी आई। क्या नाम था? U T I.
कमेंट करो। General Insurance Corporation of India, S B I Life Insurance, United India Insurance Company Limited या फिर New India Insurance Company Limited. बताओ भाई कौन सी इसमें ऐसी कंपनी है जो सरकारी नहीं है, प्राइवेट है। एक कंपनी का नाम सरकारी है लेकिन है वो कंपनी प्राइवेट, और वो कंपनी का नाम है S B I Life Insurance. This is not completely government company. बाकी की जो कंपनियां हैं ये सरकारी हैं। कौन कौन सी इंश्योरेंस कंपनी सरकारी हैं? तो एक देखिए जी आई सी, जिसके बारे में जनरल इंश्योरेंस की बात कर रहे थे, फिर ई एस I C आ जाता है, सरकारी हो जाती है ये, ओरिएंटल इंश्योरेंस है, एल आई सी है, नेशनल इंश्योरेंस है, ठीक है ये, और India the New India Insurance, ये सारी की सारी जो कंपनियां हैं ये सरकारी हैं, और जो एस बी आई थी वो वो प्राइवेट थी। Which of the following is the large bean shaped lymphoid organ in the human body? इस तरीके स्ट्रक्चर होता है इसका, इस तरीके स्ट्रक्चर होता है। एस एस सी कह रहे हैं कि सर गुरुजी संविधान के महत्वपूर्ण केस केस की क्लास लगा दो। यार अभी तो यू पी एस आई का तो कोई बैच है नहीं, और जो महत्वपूर्ण केस है संविधान के वो एस एस सी में नहीं पूछे जाते और ना ही जो है वो ntpc में पूछे जाते हैं, तो ये सिर्फ यू पी एस आई में पूछे जाते हैं। तो मुझे लगता नहीं कि इसकी ज़रूरत है, क्योंकि मोस्टली यू पी एस आई के जो जो बैचेस थे उन्हें पढ़ाया गया होगा, तो अभी इसकी ज़रूरत नहीं है। हाँ, इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स की क्लास जरूर मैं लगा दूंगा, वो आप देख लेना, ठीक है। Which of the following is a large bean-shaped lymphoid organ in the human body? Thymus, tonsil, lymph node या फिर spleen? तो spleen is the right answer, सबको पता है। अब यहां से क्वेश्चन बनता है कि स्प्लीन को क्या कहते हैं? कब्र कहते हैं, और जन्म स्थान भी कहते हैं, बैंक भी कहते हैं। किसकी कब्र और किसका बैंक कहते हैं? तो गाइस सबको पता है कि आर बी सी की कब्र और डब्ल्यू बी सी कब्र ये भी स्प्लीन है, और इसका जो बैंक है वो भी स्प्लीन है। अच्छा, आर बी सी का निर्माण अगर पूछ लिया जाए कि आर बी सी का निर्माण कहां पर होता है, तो गाइस आर बी सी का निर्माण कहां पे होता है? बोन मैरो में होता है, बोन मैरो में होता है। अब बोन मैरो भी दो टाइप के होते हैं, एक होता है व्हाइट बोन मैरो और एक होता है रेड बोन मैरो। तो रेड बोन मैरो में किसका निर्माण होगा? किसका निर्माण होगा? रेड में आर बी सी का निर्माण होगा, ठीक है, और व्हाइट में डब्ल्यू बी सी और प्लेटलेट्स का निर्माण होगा, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना। आगे चलें क्या क्वेश्चन नंबर, अब ये देखो ये है स्प्लीन का स्ट्रक्चर इस तरीके का होता है। इसी तरीके से आपसे पूछा जाए कि तितली की तरह, तितली की तरह स्ट्रक्चर किसका होता है, जैसे जरा संधि कहते हैं, जरा ग्रंथि कहते हैं। जरा का मतलब ये होता है कि बुढ़ापे पर ग्रंथि खता जो है खत्म हो जाती है, और ये जो है वो थाइमस होती है। दिख रहा है आपको?
तितली की तरह स्ट्रक्चर होता है इसका। आगे चलें, क्वेश्चन नंबर सोलह, name the captain of the Indian men's hockey team as of as of thirty July twenty twenty. आसान क्वेश्चन है, सबको इसका आंसर पता है, मुझे लगता नहीं कि कोई ना बता पाए। अच्छा, केशवानंद भारती ऐसे केस की बात कर रहे हैं, ठीक है उत्कर्ष, मैं एक बार करा दूंगा आपको, don't worry. वो जो जो इंपॉर्टेंट केस है एसएससी को लेकर वो मैं सारे करा दूंगा। केशवानंद भारती केस है, बहुत सारे केस हैं ऐसे। चलो भाई आंसर दो। Name the captain of the Indian hockey teams as of thirty July twenty twenty. तीस जुलाई दो हज़ार बीस तक भारतीय पुरुष हॉकी टीम की कप्तान कौन थे? जमनप्रीत सिंह, गुरिंदर सिंह, हमनप्रीत सिंह और मनप्रीत सिंह। आंसर आ रहा है मनप्रीत सिंह, ठीक है, the Manpreet Singh is the right answer. तो ये है मनप्रीत सिंह, इंडियन हॉकी टीम के कप्तान वर्तमान में। हम कोई क्वेश्चन और बन सकता है कि विमेन क्रिकेट टीम की कप्तान कौन है? विमेन क्रिकेट टीम की कप्तान, ये भी पूछा गया है mts में। बताओ भाई, विमेन क्रिकेट टीम की कप्तान वर्तमान में कौन है? यार बहुत आसान क्वेश्चन है ये तो। The right answer is Mithali Raj. एक क्वेश्चन अब हम थोड़े से यूपीएसआई के प्रश्न ले लेते हैं साथ साथ में, ठीक है। कह रहा है कि राज्य लोक सेवा आयोग संविधान के किस भाग में है? संविधान के किस भाग में है? राज्य लोक सेवा आयोग संविधान के किस भाग में है?
महेश बाबू कह रहे हैं भाग पांच, भाग पांच में नहीं है भाई, तो आपको याद रखना है भाग पंद्रह। अनुच्छेद की अगर बात करें, अनुच्छेद की बात करें तो तीन सौ पंद्रह से लेके तीन सौ तेईस तक इसका जिक्र किया गया है। और जो संघ लोक सेवा आयोग है वो आर्टिकल तीन सौ बारह में उसका उल्लेख किया गया है, जिसमें राज्य लोक सेवा आयोग का उल्लेख मुख्य रूप से आर्टिकल तीन सौ पंद्रह में किया गया है। ठीक है, कह रहा है कि हीरा, ग्रेफाइट, ग्रेफाइट और फुलरीन, और फुलरीन किसके अपर रूप हैं, किसके अपर रूप हैं? बताओ, बताने की जरूरत है या नहीं है? मुझे लगता है बताने की जरूरत नहीं है। तो ये सारे के सारे कार्बन के अपर रूप हैं। यहां से प्रश्न बनता है हीरा सबसे कठोर, और ये क्वेश्चन और पूछा जाता है कि इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है। और फुलरीन का फॉर्मूला पूछा जाए तो सी सिक्सटी होता है, फुटबॉल की तरह स्ट्रक्चर होता है। इसका नाम भी उस आर्किटेक्ट के नाम पर रखा गया है जिन्होंने फुटबॉल के स्ट्रक्चर का एक म्यूजियम बनाया था। क्या हो जाएगा भाई? Refractive index is two point four two, बिल्कुल सही है, टू पॉइंट फोर टू। पूछा गया Sardar Vallabh Bhai Patel, Sardar Vallabh Bhai Patel National Police Academy, national national Police Academy कहां पर स्थित है? Sardar Vallabh Bhai Patel national police academy कहां पर स्थित है? I P S training centre से कह सकते हैं। तो सबको पता है इसका आंसर वैसे तो तो the right answer is Hyderabad. कहां पर है? हैदराबाद में है। ठीक, हैदराबाद किस नदी के किनारे है? सबको पता है, मूसी नदी के किनारे है। और हैदराबाद में ही चार मीनार भी है। चार मीनार का निर्माण किसने कराया था? कुली कुतुब शाह ने कराया था। और हैदराबाद भारत का सबसे बड़ा प्रांत था, उसके पहले सबसे बड़ा प्रांत हुआ करता था। ऑपरेशन पोलो के तहत इसे भारत में मिलाया गया। ऑपरेशन पोलो के तहत इसे भारत में मिलाया गया। और हैदराबाद के अंतिम निजाम का नाम भी पूछा जाता है कि the last Nizam of Hyderabad, tree city भी कह सकते हैं, मीर उस्मान अली। क्या नाम था इनका? मीर उस्मान अली। ठीक है, हाईटेक सिटी भी कह सकते हैं इसको। चलिए क्वेश्चन नंबर सत्रह, the United Nation Sustainable Development Goal six strive to, संयुक्त राष्ट्र सतत विकास लक्ष्य छह, इसका उद्देश्य क्या है? End hunger, achieve food security and improve nutrition and promote the sustainable agriculture, ensure the healthy lives and promote well-being for all the ages, uh, for all at all ages. कह रहा है कि achieve gender equality and empower all women and girls, ensure the availability and sustainable management of water and sanitation for all. देखो दीप कह रहा है कि तुक्का लगा रहे हैं सर, डी होगा आंसर सही। ये लड़के तुक्का बहुत अच्छा लगाते हैं, मानो या ना मानो, अगर ये तुक्का लगाए तो सही ही होता है। D is the right answer, बिल्कुल सही तुक्का लगाया उसने। <laughs> तो clean water and sanitation is the objective of, ठीक है, ऑब्जेक्टिव ऑफ this, तो राइट आंसर होगा डी। क्वेश्चन नंबर अठारह, Which of the following Indian festival is celebrated by suspending a pot containing water, milk and high above the ground with people trying to break it by forming the human pyramid? कितना आसान प्रश्न। <laughs> जय कन्हैया लाल की, है ना। पता भाई, बताने की जरूरत है कि नहीं? तुमने बचपन में तो टांग टूटी होगी ना किसी किसी मोहल्ले में। हमारे मोहल्ले में भी नया नया शौक चढ़ा के चलो मटकी टांगते हैं, और मटकी इतनी ऊपर टांग दी, लोगों ने समझाया कि ज्यादा ऊंचाई हो रही है, नहीं नहीं वो तो पिरामिड बना लेते हैं, बचपन से ही यही करते आ रहे हैं। तो भाई पिरामिड बनाया। अब जब पिरामिड बनाया तो ऊपर तो चढ़ते गए चढ़ते गए, एक भाई साहब नीचे वाले जो हैं वो देखने में तो हट्टे कट्टे थे, लेकिन थोड़ा सा वजन पड़ा तो खसक लिए, और खसके तो ऊपर से पूरा पिरामिड गिर गया, टांग टूट गई। Janmashtami is the right answer. Ugadi कहाँ का त्योहार है? राज्य बताएंगे आपको, बहुत बार मैंने ये क्वेश्चन बताया है और मुझे लगता नहीं कि बार बार बताने की जरूरत पड़े। हेलो गोविंद, सब गलत बता रहे हैं, एक ने गलत बताया सब गलत बताने लगते हैं यार ये लोग भी ना। कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना। ओके, क्वेश्चन नंबर उन्नीस, ह्यूमस मृदा के किस भाग में पाया जाता है? ह्यूमस जो होता है वो मिट्टी के कौन से भाग में पाया जाता है? B horizon, bedrock, C horizon और ए हॉरिजन। इस तरीके से जो है मृदा के अलग अलग सेगमेंट्स होते हैं, तो कह रहा है कि वो किस पार्ट में पाया जाता है।
देखो इधर, ये है मिट्टी का कंप्लीट जो सॉइल का पूरा का पूरा पैटर्न। सबसे नीचे होता है बेड रॉक, सबसे नीचे यहाँ तक तो जड़ें जनरली पहुंचती भी नहीं है किसी भी पेड़ की पत्तियों की, लेकिन कभी भी पहुंच भी जाती है। तो सबसे नीचे होता है बेड रॉक, उसके जस्ट ऊपर होता है वेदर्ड रॉक फ्रेगमेंट्स। क्या होता है? वेदर्ड रॉक फ्रेगमेंट, और थोड़ा बहुत पानी का भाग भी यहीं पर आपको देखने को मिल जाएगा। उसके जस्ट ऊपर होता है सब सॉइल, उसके बाद आता है टॉप सॉइल, और सबसे ऊपर आता है ह्यूमस। मतलब ह्यूमस वाला जो पार्ट है वो सबसे टॉप मोस्ट में होता है। तो इसे हम क्या कहते हैं? इसे हम कहते हैं ए होराइजन। क्या होता है ये? ए होराइजन है, फिर बी होराइजन है, फिर सी होराइजन है, इस तरीके से ये चीजें बनती हैं। So the right answer is A horizon. Sponge belong to which phylum kingdom? आपको बताना है कि जो स्पंज होता है वो पशु संघ के किस फाइलम का होता है, किस मतलब जो है वो उसके अंदर आता है। हिंदी छोड़ दो, इंग्लिश पे आ जाओ। एक्नोडर्मेटा, पॉलीफेरा, मोलास्का और एसमेल्थीस, एशलमेंथिस। इस शिफ्ट वाले की लंका लगी होगी, इस शिफ्ट वाले की मैं बता रहा हूं लंका लगी होगी। बहुत बहुत तगड़ा क्वेश्चन पूछा गया है इसमें। तो स्पॉन्ज जो है वो पॉरीफेरा का होता है। वैसे ये आसान क्वेश्चन मॉडरेट लेवल लेवल का है, मॉडरेट भी नहीं कह सकते, इजी कह सकते, क्योंकि ये बहुत बार मैं बता चुका हूँ। ठीक है, बहुत बार इसको मैं बता चुका हूँ। मोलेस्का में आप स्नेल जो है वो मोलेस्का में आ जाता है, स्नेल जो है वो मोलेस्का में आ जाता है, मैंने ये भी बताया बहुत बार आपको। अब ये देख सकते हैं, sponge belong to the phylum Porifera which means the pure pore bearing. Sponge are considered as the benthic organism, they are bottom the dwelling. This part of Constitution of India deals with the amendment of Constitution. संविधान के संशोधन से संबंधित है। संविधान के संशोधन की प्रक्रिया हमने किस देश से बोरो की है? तो याद रखेंगे दक्षिण अफ्रीका, यहां से हमने बोरो किया है। संविधान संशोधन का उल्लेख भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में दिया गया है? तो आर्टिकल तीन सौ अड़सठ, तीन सौ अड़सठ अनुच्छेद में संविधान संशोधन की प्रक्रिया है और तीन तरीके से संशोधन किया जाता है, आप सबको पता है। हेलो संतोष, So the right answer will be कौन से भाग में? भाग बीस में है। तो संविधान संशोधन की प्रक्रिया या संविधान का जो संशोधन है वो भारत जो है वो भाग बीस में है। भारतीय संविधान के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? Which of the following statement about the Indian Constitution is not true? इसके निर्माताओं ने एक धर्मनिरपेक्ष राज्य का मॉडल चुना। यह धर्म के आधार पर भेदभाव पर रोक लगाता है। यह सभी व्यक्ति समुदायों को किसी भी धर्म को धारण करने, अभ्यास करने या प्रचार करने की स्वतंत्रता प्रदान करता है। यह राज्य को धर्म के मामलों में कोई भी कानून बनाने से रोकता है। अरे ठीक है, क्या लिख दिया है लड़की ने कि प्रक्रिया गलत लिखी है। अच्छा ये प्रक्रिया है, ठीक है अब सही है, चलो देख लेना उसको। चलो तो the right answer, यह राज्य को धर्म के मामले में कानून बनाने से रोकता है। This is the right answer. देखो राज्यों ने बहुत सारे कानून बनाए हैं, अभी तो उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बहुत सारे जितने भी सेंट्रल अलाइंड स्टेट हैं उन्होंने धर्म परिवर्तन को लेकर जो है अपने यहाँ कानून बनाया है। तो डेफिनेटली कि राज्य को कानून बनाने से नहीं रोकता है। राज्य राज्य जो है वो धर्म को लेकर किसी भी तरीके के कानून को बना सकता है, उसका अनुसरण कर सकता है। ठीक है। क्वेश्चन नंबर तेईस, सितंबर दो हज़ार बीस तक प्राप्त जानकारी के अनुसार भी एकमात्र भारतीय राष्ट्रपति कौन है जिन जिनकी मोम की प्रतिमा दिल्ली के तुषाद मैडम तुषाद मोम संग्रहालय में स्थित है। तीन लोगों की पिक्चर जो है वहां पर है जो पॉलिटिक्स से बिलोंग करते हैं। बताइए तो मैडम तुषाद संग्रहालय में इनमें से किसकी प्रतिमा है? सर्वपल्ली राधाकृष्णन, प्रतिभा पाटिल, ए पी जे अब्दुल कलाम। यार ऐसे पता चल रहा है A P J Abdul Kalam is the right answer.
कलाम जी की प्रतिमा है, मोदी जी की भी है। तो ये कलाम जी हैं, इनकी प्रतिमा है, मोदी महात्मा गांधी जी प्रतिमा है और ये मोदी जी की प्रतिमा है। ठीक है, आगे चलें। क्वेश्चन नंबर चौबीस, the size of the pupil of eye is controlled by. वैसे प्रतिमा प्रतिमा तब मराई जाती है किसी की याद में। <laughs> छोड़ो यार, बात ही करना बेकार है। The size of the pupil of the eye is controlled by retina, iris, cornea और ब्लाइंड स्पॉट। तो the right answer is iris. देखो होता क्या है कि प्यूपिल क्या है पहले ये समझना। ये आयरिस, ये दिख रहा है आपको, ये वाला जो हिस्सा है और ये वाला जो हिस्सा है, इसे हम आयरिस कहते हैं। और इनके बीच की ये जो दूरी है इसे हम प्यूपिल कहते हैं। तो अब होता क्या है कि अगर ये आयरिस आगे की तरफ फैल जाएगी तो प्यूपिल का साइज कम हो जाएगा, और अगर प्यूपिल का साइज कम हो जाएगा तो कम लाइट आंखों के अंदर जाएगी। और ये अगर आयरिस आंख ऊपर की तरफ से क्या करेगा, एक्सपेंड कर जाएगा, ऐसे ऊपर की तरफ खिंच जाएगा, तो ये प्यूपिल का साइज बढ़ जाएगा। और अगर प्यूपिल का साइज बढ़ जाएगा तो फिर ज्यादा लाइट एंटर करेगी। तो वो यही कह रहा है कि प्यूपिल का जो साइज है ये कंट्रोल कौन करता है, तो आयरिस ही करता है। जैसे जैसे आयरिस ऊपर की तरफ खींचेगा प्यूपिल का साइज बढ़ेगा, जैसे जैसे साइज जो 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 आयरिस है वो आगे की तरफ इसका साइज बढ़ेगा, प्यूपिल का साइज कम होगा। तो इस तरीके से बनता है। नेत्रदान में आंखों का कौन सा हिस्सा दान किया जाता है? तो नेत्रदान में कॉर्निया दान किया जाता है। In which year did the government of India set up the first mutual fund by an act of parliament? Bharat सरकार ने किस वर्ष संसद के एक अधिनियम के द्वारा पहला म्यूचुअल फंड स्थापित किया?
वर्षा कह रही सर जी रात में साइंस मैराथन हमेशा। अब वर्षा रात में नहीं, लेकिन सुबह साढ़े दस बजे टेन थर्टी ए एम पर साइंस स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है, तो आपको ये सुबह साढ़े दस बजे मिलेगा। तो उन्नीस सौ तिरसठ में सबसे पहला म्यूचुअल फंड स्थापित स्थापित हुआ था, जिसका नाम था U T I. Now what is U T I? United Trust of India, Unit Trust of India was established in nineteen sixty three by the Act of Parliament. याद रखेंगे उन्नीस सौ तिरसठ में सबसे पहला म्यूचुअल फंड इंडस्ट्रीज को शुरुआत किया गया था। भारत में सबसे बड़ी म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री की अगर हम बात करें या फिर हम लाइफ इंश्योरेंस की बात करें, ठीक है भाई। चलो, तो ये टोटल जो है अभी नया जो बैच है वो सत्रह नवंबर से स्टार्ट हुआ है, ना कि दस नवंबर से, सत्रह नवंबर से स्टार्ट हुआ है। अनअकैडमी पर एक साल में चार महीने फ्री मिल रहे हैं और दो साल में आठ महीने फ्री मिल रहे हैं। जो वर्तमान में जो ऑफर चल रहे हैं उसके हिसाब से एक साल पर चार महीना और दो साल पे आठ महीने। इसी तरीके से अनअकैडमी पे एक नया फीचर जिसे हम रेज हैंड फीचर कहते हैं, अगर कोई डाउट है, कोई समस्या है, हाथ उठाओ और डायरेक्टली एजुकेटर से बात करो, face to face, face to face तो नहीं मतलब वॉइस पे। अच्छा, इसके अलावा अगर आपको लगता है कि अनअकैडमी पे कोई भी कंटेंट इनअप्रोप्रिएट है तो आप उसे रिपोर्ट भी कर सकते हैं। Be the first one to report the particular issue in the claim your prize. Report any appropriate content using the form in the description. अच्छा, अनअकैडमी में वर्तमान में जो प्राइस चल रहा है वो सात हज़ार आठ सौ रुपए है, जिसमें टेन परसेंट का ऑफ करने के बाद ये जो प्राइस है वो सेवन जीरो टू जीरो हो जाएगा और ये जो प्राइस है वो टू नाइनटी थ्री रुपीज हो जाएगा, ठीक है। तो टेन परसेंट ऑफ हो जाएगा, ये सेवन जीरो टू जीरो, ये two ninety three rupees. Code क्या यूज करना है? कोड यूज करना है योगेंद्र। चलो भाई, आज के लिए इतना बहुत है। तो सभी लोग वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और यूपीएसआई के जो क्वेश्चन बच गए हैं उन्हें मैं रात में करवा दूंगा और जो mts के क्वेश्चन है वो उन्हें भी मैं रात में करा दूंगा। जीडी के लगभग तीन सौ साइंस के क्वेश्चंस मेरे पास, सॉरी हाँ जीडी जीडी और सीएचएसएल के लगभग सवा तीन सौ क्वेश्चन मेरे पास आ गए हैं साइंस की, तो उसकी जो क्लास मैं सुबह करने की कोशिश करूंगा, तो कल से जो है उसकी क्लास मैं सुबह रख दूंगा ताकि आपको थोड़ा थोड़ा उसका आइडिया लगता रहे, साइंस भी आपके साथ में चलती रहे, ठीक है भाई। चलो गुड नाइट सभी को, बाय बाय सभी को, टेक केयर, अपना ख्याल रखें, खुश रहें, चिल करें, चिल पिल करें, बाय बाय।